अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आपका हमारी यूट्यूब चैनल sehat unani malumat पे इस्तकबाल है। दोस्तों, आम तौर पर बर्फ़ का पानी और गर्म कॉफ़ी चाय पीने पर ये ठंडे और गर्म पेय पदार्थ दांतों में बहुत तेज़ी से लगते हैं, जो असहनशील हो जाते हैं। इसे ही दांतों की सेंसिटिविटी या दांतों में ठंडा गर्म लगने की समस्या कहा जाता है। ऐसी स्थिति में दांतों की विशेष देखभाल की ज़रूरत पड़ती है और कोई भी खाद्य पदार्थ बहुत सावधानी से खाना पड़ता है। वास्तव में दांतों में सेंसिटिविटी की समस्या किसी भी उम्र में किसी भी व्यक्ति को हो सकती है, यदि वह अपने दांतों के प्रति बहुत लापरवाही बरतता हो तो। इसीलिए दांतों की सेंसिटिविटी के बचने के लिए दांतों की साफ सफाई पर अधिक ध्यान देने की ज़रूरत होती है। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, दांतों में ठंडक और गर्मी महसूस होना, दांतों का ठंडा और गर्म लगना एक दर्दनाक प्रक्रिया है। इसमें रोगी न कुछ ठंडा खा सकता है और न ही कुछ गर्म। दोस्तों, इसका इलाज हर घर में उपलब्ध है। आपको लेना है काली मिर्च पाँच ग्राम, शहद 25 ग्राम। काली मिर्च को पीसकर शहद में मिलाकर पेस्ट बना ले। दोस्तों, इसे इस्तेमाल करने का तरीका, इस पेस्ट को उंगली की सहायता से दांतों पर लगाए। 10 मिनट के लिए मुंह को बंद कर दे। 10 मिनट के बाद मुंह को नीचे की ओर लटकने दे। अब मुंह से पानी निकलने लगेगा। जब राल टपक जाए तो सादे पानी से गरारे करके मुंह को धो दे। इंशाअल्लाह यह बीमारी एक हफ्ते में खत्म हो जाएगी। अगर किसी को हफ्ते भर में फायदा न हो तो कुछ दिन और करे। इंशाअल्लाह कुछ दिनों में दांतों का ठंडा और गर्म लगना बंद हो जाएगा। इस प्रक्रिया को दिन में दो बार करें। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ जानकारी अच्छी तरह मिली होगी। जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में।